जोहार, जय Mulnivasi, मैं रविंद्र राणे और आप देख रहे हैं MNTV। आज भारतीय कामगार युनियन के जो जनक है नारायण मेघाजी लोखंडे, इनका 124वां स्मृति दिन है। पूंजीवाद और ब्राह्मणवादी शक्तियों से लोकतंत्र ब्राह्मण तंत्र में परिवर्तित हुआ है। आज मजदूरों के संगठन राजनीतिक दलों के पार्ट एंड पार्सल हुए हैं। पूंजीवादी व्यवस्था राजनीतिक दलों के नेताओं को चुनाव में फंड देते हैं तो उनके मजदूर संगठन कुछ नहीं कर पाते हैं। इसलिए तो इस देश का मजदूर, कर्मचारी, किसान बर्बादी के खाई में धकेल दिया गया है। आज रिटायर कर्मचारी है और या मजदूर है, उनके जगह नए कर्मचारी मजदूरों की भर्ती बंद किया है। ठेकेदारी परंपरा का चलन शुरू हुआ है। ऐसी स्थिति में मजदूरों का, कर्मचारियों की कोई जिम्मेदारी लेने वाला संगठन आज देश में नहीं है। राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले इनके नेतृत्व में मजदूरों के हक और अधिकारों के लिए राव बहादुर नारायण मेघाजी लोखंडे इन्होंने पहला देशव्यापी हड़ताल किया था, मगर आज सभी ट्रेड यूनियन ये भूल गए। नारायण मेघाजी लोखंडे यह ऐसी शख्सियत है जिनके बदौलत हमें साप्ताहिक अवकाश की प्राप्त हुआ है। भारत में ट्रेड यूनियन और श्रम कानूनों का निर्माण हुआ है। वैसे रविवार की छुट्टी कामगारों के लिए दिया था, मगर समाज के लिए काम करने के लिए दिया था। नारायण मेघाजी लोखंडे पुणे जिले के सासवड़ जिले के एक निकट गांव है खैरसर, फूल माली कृषक परिवार से जन्मे हुए हैं। 1848 में उनका जन्म हुआ है। लोखंडे जी ने गरीब परिस्थितियों में माध्यमिक शिक्षा पूरी की। मुंबई में एक नौकरी के दौरान मिल कामगारों को देखा कि 13-14 घंटे काम करते हैं। उन्हें एक सप्ताह के अंत में छुट्टी भी नहीं मिली। नतीजन लोखंडे ने अपनी नौकरी छोड़ दिया, खुद को श्रम आंदोलन का हिस्सा बनाया। उन्होंने पहला मिल कामगार संघ 23 सितंबर 1890 में बनाया। 1884 में बॉम्बे हैंडमिल एसोसिएशन नाम से भारत का पहला ट्रेड यूनियन बनाया। इस ट्रेड यूनियन संगठन को भारत में संगठित श्रम आंदोलन की शुरुआत माना जाता है। लोखंडे जी को भारत के जो श्रम आंदोलन के पिता के रूप में माना जाता है। 19वीं सदी में पहली बार शुरू हुआ था। लोखंडे जी की जीवन संगनी का नाम गोपीनाबाई था, पुत्र का नाम गोपीनाथ था। 1881 में लोखंडे ने मिल मजदूरों के लिए संडे की छुट्टी की मांग की, लेकिन अंग्रेज अफसर इसके लिए तैयार नहीं थे। संडे की छुट्टी के संबंध में लोखंडे का तर्क था, सप्ताह के 7 दिन मजदूर काम करता है, लिहाजा सप्ताह में एक छुट्टी मिलनी चाहिए। संडे की छुट्टी लेना इतना आसान नहीं था, लिहाजा लोखंडे को इसके लिए एक आंदोलन करना पड़ा, संघर्ष करना पड़ा। यह आंदोलन 1881 से 1889 तक चला। इतना ही नहीं, लोखंडे ने मजदूरों के हक में मांग किया था, अंग्रेजों के सामने उठाया था, कहा कि दोपहर में आधा घंटा खाने की अवकाश मिले, हर महीने के 15 तारीख तक वेतन मिले, काम के घंटे तय हो जाए। उनके लिए श्रमिकों को काम करते समय उनकी कुछ दुर्घटना होती है तो उसके परिवार को पेंशन योजना लागू हो। इतनी मांगे उन्होंने की थी।
हमारे मूल निवासी बहुजन समाज के लोगों का एक चरित्र है। एक तो उनको जो अधिकार मिले हैं वो मूल निवासी बहुजन समाज के महापुरुषों के 108 साल के संघर्ष के बाद मिले हैं, उसका उनको एहसास नहीं है। जिनको एहसास होता है वो आंदोलन चलाते नहीं है। जिनके पास पैसा, बुद्धि, श्रम, हुनर है, सबसे महत्वपूर्ण समय है, वही समय मूल निवासी बहुजन समाज के आंदोलन को चलाने में लगाना चाहिए था। भारतीय मुसलमान शुक्रवार को या रविवार को या अन्य दिनों में पांच बार नमाज अदा करता है। वो केवल नमाज अदा करने के लिए मस्जिद में नहीं जाता है। वह कितना सच्चा मुसलमान हो इसलिए समीक्षा करता है। ऐसे क्रिश्चियन चर्च में जाता है, सिख समुदाय गुरुद्वारे में जाकर सेवा भाव सीखते हैं। ब्राह्मण समाज के बुजुर्ग लोग मंदिरों में आरती और पूजा अर्चना के बहाने सदैव ही सवेरे शीघ्र उठकर अपने मिशन में जुट जाते हैं। नौजवान लाठी लेकर संघ की शाखा में पहुंच जाते हैं। ब्राह्मण अल्पजन होकर भी साम दाम दंड भेद नीति से सभी साधन संसाधनों पर कब्जा बनाए हैं। अनपढ़ लोग छोड़ो, लेकिन क्या पढ़े लिखे लोग इस बात को जानते हैं? जहां तक हमारी जानकारी है, पढ़े लिखे लोग भी इस बात को नहीं जानते। अगर जानकारी होती तो रविवार के दिन आनंद दिन नहीं मनाते हैं, समाज में काम करते हैं। और अगर मूल निवासी बहुजन समाज का काम ईमानदारी से करते हैं तो बहुजन समाज में भूखमरी, बेरोजगारी, बलात्कार, गरीबी, लाचारी ये समस्या नहीं होती। साथियों, इस रविवार की छुट्टी हमारा हक नहीं है, इस पर समाज का हक है। कोई बात नहीं, आज तक हमें मालूम नहीं था, लेकिन अगर हम आज मालूम हुआ तो आज से इस रविवार को आनंद दिन या मटन डे को मिशन डे में परिवर्तित कर सकते हैं। हमारे मूल निवासी बहुजन समाज के लोग आंदोलन के लिए समय देते हैं, तब बाकी अन्य लोग हमारे मूल निवासी समाज के लोग बहाने करते हैं, आज मेहमान आ रहे हैं, आज घर के कुछ काम करना है, उतना ही दिन तो मिलता है बीवी बच्चों को समय देने के लिए। यार दोस्त मिलते हैं, रविवार के दिन पार्टी शार्टी करते हैं, घर में मटन बनाते हैं और श्रम परिहार के लिए शराब भी पीते हैं। और आपस में ये भी बात करते हैं कि ये जो फुले शाह अम्बेडकरवादी जो लोग हैं इसी दिन घर में आते हैं, मगर ये नहीं जानते हमारे लिए संडे की छुट्टी कराने वाले लोग कौन हैं, किस उद्देश्य के लिए संडे की छुट्टी दिलाई थी। संडे की छुट्टी कोई एक दिन में घोषित नहीं हुई, कोई जादू की छड़ी नहीं घुमाई कि एक रातों रात चमत्कार हुआ। इसके लिए बाकायदा आठ साल का संघर्ष हुआ, लंबी लड़ाई लड़ी, तब कहीं जाकर अंग्रेज अफसरों ने 10 जून 1890 को ये छुट्टी घोषित की। और इस आंदोलन के संकल्पक नायक प्रणेता नारायण मेघाजी लोखंडे है। विभिन्न सामाजिक क्षेत्रों में लोखंडे जी का जो योगदान है, इसी वजह से उन्हें जस्टिस ऑफ पीस की उपाधि भी प्रदान किया था। बात अंग्रेजी शासनकाल की है। कपड़ा और दूसरे तरहों की मिलों में भारतीय मजदूरों की बड़ी संख्या थी। अंग्रेज बड़े पैमाने पे भारतीय मजदूरों का आर्थिक शारीरिक शोषण करते थे।
लेकिन उन भारतीय मजदूरों की आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं था। इसी दौरान नारायण मेघाजी लोखंडे जी मजदूरों के हक की आवाज़ उठाने में सामने आते हैं, आंदोलन करते हैं, उनके लिए ट्रेड यूनियन निर्माण करते हैं। यह सामाजिक न्याय का जो आंदोलन है, ये विरासत है राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले से मिली थी। नारायण मेघाजी लोखंडे राष्ट्रपिता ज्योतिराव फुले द्वारा स्थापित जो सत्यशोधक समाज था, उसकी संगठन थी, उसके मुंबई शाखा के अध्यक्ष थे। सत्यशोधक समाज के उनके प्रदर्शन को भी महत्वपूर्ण माना जाता है। नारायण मेघाजी लोखंडे जी का दूसरा महत्वपूर्ण आंदोलन था श्रमिक आंदोलन। फुले दंपति का सामाजिक क्रांति का आंदोलन बहुआयामी था। इसमें जो आंदोलन उभर कर आया श्रमिक आंदोलन, इसका नेतृत्व लोखंडे जी ने किया। आधुनिक विश्व में जो औद्योगिक क्रांति हुई, उसके फलस्वरूप श्रमिक वर्गों का शोषण के नए नए हथकंडे सामने आए थे। लोखंडे द्वारा जो आंदोलन किया वो लोकनायक अन्नाभाऊ साठे इन्होंने उन्नीस सौ उनसत्तर तक चलाया। श्रमिक वर्गों को जो अधिकार प्राप्त हो गए उसमें साप्ताहिक छुट्टी जो आंदोलन है, आंदोलन से मिला हुआ अधिकार है, जिसे बाबा साहब आम्बेडकर ने कानून में परिवर्तित किया, उसके निरंतरता प्रदान की। आओ उपरोक्त क्रांतिकारों से प्रेरणा लेकर श्रमिकों के लिए शोषण मुक्त समाज की निर्माण करें। समाज के हर व्यक्ति को अब समझना होगा, धम्म संगायन में सबको जाना होगा, फुले शाह आम्बेडकर जो संगठन है उनका केडर सुनना होगा, किसी निर्धारित जगह एकत्रित बाबा साहब के भाषणों और साहित्य को पढ़ना होगा। नारायण मेघाजी लोखंडे जी का महान आंदोलन, इस अवसर पर हम ये सोचेंगे किसान मजदूर बहुजनों के अधिकारों के लिए हम नींद से जागे, स्वयं जागे और हमारे मूल निवासी बहुजन समाज को जागे और एक बड़ी शक्ति दिखाकर मूल निवासी बहुजन समाज का एक बृहद आंदोलन करे, जन आंदोलन खड़ा करे। धन्यवाद।